इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. टैमड्यू से 40 mg, 12.5 mg टैबलेट में दो दवाएं मौजूद हैं, जो हाई ब्लड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करती हैं. आमतोर पर इसका इस्तिमाल तब किया जाता है जब अकेले एक दवा ब्लड प्रेश को प्रभावी धंग से नियंतरित ना कर पा रही हो. ब्लड प्रेश को कम करने से भविश्य में हौट अटैक या स्ट्रोक होने के आपके जोखिम को कम करने में मदद मिलती है. आप टैमिड्यू से 40 मिली ग्राम, 12.5 मिली ग्राम टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं. डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी. हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें. जब तक आपका डॉक्टर आपको रुखने के लिए न कहें, तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है. इसमें डायूरेटिक, यानि की वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है. इसलिए सोने की चार घंड पहले इस दवा को लेने से बचना बहतर रहता है. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं, तब भी नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें. आमतोर पर हाई ब्लड प्रेश में लक्षन नहीं होते हैं, और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपका होट अटेक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है. सबसे सामान इस साइड इफेक्ट चक कर आना है. अन्निस साइड इफेक्ट में थकान, मिचली आना, डायरिया, यानि की दस्ट, फ्लू जैसे, लक्षन, सांस की तकलीफ और हार्ट बीट में परिवर्तन शामिल हैं. बार-बार पेशा बाना इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं है. यही इस दवा का उद्देश है क्योंकि बार-बारे होने वाला यूरिनेशन आपके बलड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करता है. आपको अन्निस साइड इफेक्ट का अनुभव हो सकता है. लेकिन दवा को ट्राइ करना संभव हो सकता है। डॉक्टर की सलाह के बिना है पोटेशियम सप्लीमेंट या सॉल्ट सबस्टिट्यूट का इस्तेमाल न करें। गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। अगर आपको किड साइड इफेक्ट हो सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिक को क्लिक करें। धन्यवाद।